प्रतिभाशाली बच्चों के एवं हमारे देश के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए शुरुआत की गई गवर्नमेंट Model Sanskriti Schools की। आइए अब हम इस स्कूल में मिलने वाली सुविधाएं, क्लास साइज आदि के बारे में बात करते हैं। अगर हम बात करें कि कक्षा में किस प्रकार का वातावरण रहेगा, इन विद्यालयों में कक्षा एक से पांच अर्थात प्राथमिक विद्यालय में हिंदी मीडियम के साथ-साथ जो एक अलग सेक्शन होगा, उस सेक्शन में वो इंग्लिश मीडियम का सेक्शन होगा। उस सेक्शन में क्लास एक से क्लास पांच तक तीस विद्यार्थी हो सकते हैं। कक्षा छह से आठ तक पैंतीस विद्यार्थियों का एक सेक्शन होगा जो प्योरली इंग्लिश मीडियम बच्चों का होगा, और क्लास नाइन टू इलेवेंथ चालीस बच्चों का एक सेक्शन होगा जो प्योरली इंग्लिश मीडियम होगा। नाइन्थ एंड इलेवेंथ, क्योंकि अब की बार केवल नाइन्थ और इलेवेंथ ही शुरू की गई हैं जो टेंथ से ऊपर हैं, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ की केवल इस वर्ष स्टेट बोर्ड से ही परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। इसलिए हम कक्षा एक और दो ये प्योरली इंग्लिश मीडियम शुरुआत की जाएगी, जो कि government Model Sanskriti primary schools होंगे, जो कंप्लीटली बैग फ्री स्कूल्स होंगे। खेल खेल में और आईसीटी का इस्तेमाल करते हुए बच्चों को शिक्षा दी जाएगी। ये आईसीटी क्या है इसके बारे में भी हम डिटेल से बात करेंगे। अगर किसी गांव में किसी गवर्नमेंट मॉडल स्कूल में एसएमसी को लगता है कि हमारे बच्चों की संख्या ज्यादा है और हमारे पास कमरे संसाधन उपलब्ध हैं, तो इस सेक्शंस की संख्या बढ़ाई भी जा सकती है। ये सेक्शन एक से दो भी किए जा सकते हैं। ये स्कूल प्रशासन, स्कूल प्रबंधन और एसएमसी का अपना फैसला होगा। इन सीटों में से, इन इंग्लिश मीडियम के इन सीटों में से पचास परसेंट सीटें आरक्षित होंगी उसी स्कूल के बच्चों के लिए। अर्थात मान लीजिए हमारे ही स्कूल में जो पहले एक हिंदी मीडियम स्कूल था, अब उसमें किसी कक्षा, मान लीजिए कक्षा आठवीं में पढ़ने वाले बच्चे कक्षा नौवीं में इंग्लिश मीडियम में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो इन नौवीं के चालीस बच्चों में से बीस बच्चे उसी विद्यालय के होंगे। अगर वो इंग्लिश मीडियम ऑप्ट नहीं करना चाहते हैं तो पचास परसेंट सीटें बाहर से आने वाले बच्चों के लिए आरक्षित होंगी, चाहे वो किसी निजी विद्यालय से आते हों, चाहे वो किसी सरकारी विद्यालय से आते हों। इसके अलावा अगर सीटें खाली रह जाती हैं तो बाहर से और विद्यार्थी भी प्रवेश ले सकते हैं। इसलिए आप अपने पड़ोस में रहने वाले किसी भी अध्यापक से किसी भी व्यक्ति से आप पूछ सकते हैं कि हमारे ब्लॉक का मॉडल स्कूल कहां पर है, मॉडल प्राइमरी स्कूल कहां है और model Sanskriti senior secondary school कहां पर है। वो आपको पूरी जानकारी देंगे और आप उनकी गाइडेंस लेकर, उनसे पूछकर अपने पास के Model Sanskriti School में अपने बच्चे का प्रवेश करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें आयु सीमा की, इंग्लिश मीडियम कक्षा पहली में जिस बच्चे का आप एडमिशन करवाएंगे उसकी आयु कम से कम पांच वर्ष होनी चाहिए। आपको स्कूल में आने से पहले ये जान लेना जरूरी है कि इन विद्यालयों में हम एडमिशन क्यों कराएं। हमारा बच्चा तो फलां फलां स्कूल में जा रहा है, हम आपके ही विद्यालय में एडमिशन क्यों कराएं? इसके लिए मैं आपको यहां बताऊं कि हमारे विद्यालय में वो कौन-कौन सी सुविधाएं हैं, फैसिलिटीज हैं जो आपके बच्चे के लिए आवश्यक हैं। आज तकनीकी युग है, टेक्नोलॉजी का युग है। आपने देखा होगा कोविड महामारी के दौरान विद्यालय बंद थे और बच्चों को ऑनलाइन शिक्षण दिया जाता था। अब हम तकनीक से दूर नहीं रह सकते, टेक्नोलॉजी से परे नहीं रह सकते। हमें हमारे अध्यापन, शिक्षण और सीखने में, अधिगम में, हमें हमारे लर्निंग आउटकम्स प्राप्त करने में हमें आईसीटी का इस्तेमाल करना ही होगा। और इसी के महत्व को ध्यान में रखते हुए सरकार ने प्रत्येक गवर्नमेंट Model Sanskriti School में एक मल्टीमीडिया लैब की स्थापना की है। ये मल्टीमीडिया लैब क्या है? इसमें बच्चे को क्लासरूम में एक टैब दिया जाएगा जिसमें इनबिल्ट सॉफ्टवेयर हैं जो टीचर की गाइडेंस में उस टैब से पढ़ सकते हैं। अध्यापक ने कोई भी विषय बोर्ड पर समझा दिया, उसमें आईसीटी का इस्तेमाल करके भी समझा दिया, उसके बाद एक एक्सरसाइज होगी जो कि बहुत ही रोचक होगी, खेल-खेल में होगी और बच्चे उस तकनीकी टैब के माध्यम से एक्सरसाइज कंप्लीट कर पाएंगे। इसके अलावा इंटरैक्टिव बोर्ड्स हैं। इंटरैक्टिव बोर्ड्स का मतलब बोर्ड व्हाइट बोर्ड्स होंगे जो बिल कंप्लीटली डिजिटल होंगे और उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते करते हुए आपके बच्चे को उस टॉपिक से संबंधित कोई भी फोटो, कोई भी वीडियो दिखाया जा सकता है, जिससे उसको उस टॉपिक के को समझने में, उसके कॉन्सेप्ट को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा एक डिजिटल पोडियम होगा। लेक्चर स्टैंड आपने देखा होगा, लकड़ी या लोहे का होता है। हमारे पास इन स्कूलों में डिजिटल पोडियम है। जिस, जिस, जिस पोडियम पर, जिस लेक्चर स्टैंड पर आप खड़े हो, वहीं से आप बोर्ड को, पूरी क्लासरूम को टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए पढ़ा सकते हैं, बता सकते हैं, बोल सकते हैं। ये कंप्लीटली डिजिटल होगा और इस एक लैब की, एक मल्टीमीडिया लैब की कीमत 30 से 40 लाख रुपए है, जो सरकार ने केवल और केवल आपके बच्चों के लिए उपलब्ध कराई है। सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यहां पर जो है वो है आईसीटी टूल्स, मल्टीमीडिया लैब्स। इसके बाद आईसीटी कंप्यूटर लैब। ये कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को के लिए कंप्यूटर लैब अलग से आपके बच्चों के लिए उपलब्ध कराई गई है, जहां पर टाइम टेबल में प्रतिदिन आपके बच्चे के लिए एक विशेष कालांश निर्धारित किया जाएगा। इसके अलावा इन स्कूलों में आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस अर्थात मेडिकल, नॉन मेडिकल सभी संकाय, सभी स्ट्रीम्स अवेलेबल होंगी। बच्चा जिस प्रकार के विषय लेना चाहे वो विषय वहां पर ऑप्ट कर सकता है। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी में तो विषय चुनने की स्वतंत्रता भी दी गई है। जैसे ही हमारे यहाँ न्यू एजुकेशन पॉलिसी एप्लीकेबल हो जाएगी, आपका बच्चा अपनी मर्जी से कोई भी विषय ले पाएगा। Physics, chemistry, biology labs, medical और नॉन मेडिकल के लिए आपके बच्चों के लिए फिजिक्स की अलग लैब, लैब होगी, केमिस्ट्री की अलग से लेबोरेटरी होगी, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स के लिए अलग से लैब होगी। लैब में बच्चे देखकर हाथों से काम करके सीख सकते हैं। कन्फ्यूशियस ने कहा भी है कि एक बच्चा एक टीचर से कहता है, if I hear I forget, if I see I remember, and if I do, if I do I learn, I understand. यहां पर आपको तीनों प्रकार की सभी इंद्रियों को शामिल करने के लिए सभी प्रकार के ऑडियो विजुअल इक्विपमेंट्स अवेलेबल करवाए गए हैं, जिससे बच्चा किसी भी कॉन्सेप्ट को आसानी से समझ सके। इसलिए यहां पीसीबी लैब्स की व्यवस्था की गई है। लैंग्वेज लैब, लैंग्वेज लैब इन स्कूलों का एक और महत्वपूर्ण सुविधा है, अर्थात इंग्लिश सीखने के लिए आपको इंग्लिश लैंग्वेज लैब मिलेगी, हिंदी सीखने के लिए हिंदी लैंग्वेज लैब मिलेगी, आपको अलग से लैंग्वेज लैब्स मिलेंगी जहां आप कंप्यूटर्स के माध्यम से, डिजिटल बोर्ड्स के माध्यम से बच्चे प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस कर पाएंगे, बच्चे इंग्लिश नेटिव स्पीकर्स को सुन पाएंगे, इंग्लिश बोलना सीख पाएंगे। इसलिए लैंग्वेज लैब्स की व्यवस्था की गई है। वेल इक्विप्ड लाइब्रेरीज, पढ़ना बच्चे की आदत होती है। अगर बच्चा अपने पाठ्यक्रम के अलावा भी पुस्तकें पढ़ना चाहता है तो आपको यहाँ डिजिटल ई लाइब्रेरीज अवेलेबल हैं, जहाँ बच्चा अपने लाइब्रेरी के पीरियड में जाकर लाइब्रेरी से अपने पढ़ने की रुचि को पूरा कर सकता है। Sports and co curricular activities, आज पढ़ाई के अलावा बहुत सारे गेम्स और अन्य सहगामी क्रियाओं का बहुत अधिक महत्व है। इन विद्यालयों में उन सभी को करिकुलर एक्टिविटीज और स्पोर्ट्स एक्टिविटीज को पर विशेष बल दिया गया है, जहां आपका बच्चा जिसमें जिस प्रकार का टैलेंट है वहां जा सकता है, वही कर सकता है। ट्रेंड एंड क्वालिफाइड टीचर्स, हमारे सभी विद्यालयों में ट्रेंड और वेल क्वालिफाइड टीचर्स हैं जो एच टेट पास करके जिनकी नियुक्ति हुई है। संपूर्ण हरियाणा में गवर्नमेंट स्कूल्स में, चाहे वो किसी भी प्रकार का स्कूल्स है, सभी स्कूलों में वेल क्वालिफाइड और ट्रेंड टीचर्स हैं जो एक प्रॉपर स्क्रीनिंग और इंटरव्यू क्वालिफाई करके अपॉइंट हुए हैं। Model Sanskriti School में भी जो स्किलफुल टीचर्स हैं उनको आपके बच्चों के लिए अपॉइंट किया गया है। सारे के सारे teachers well qualified, well trained हैं और विभाग समय-समय पर उनको refresher courses, English medium trainings avail करवा रहा है। ट्रेनिंग सभी जारी हैं, जिनको स्पेशल ट्रेनिंग दी जा रही है कि इन English Medium Schools में, इन Model Schools में कैसे, किस प्रकार से हम इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए बच्चों को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ एजुकेशन प्रोवाइड करें। इसके अलावा जो हमारे स्कूलों में पहले से उपलब्ध सुविधाएं हैं, चाहे वो खेल के मैदान की सुविधा हो, चाहे वो मिड डे मील की सुविधा हो, चाहे वो स्कॉलरशिप की सुविधा हो, वो आपको उसी प्रकार से मिलती रहेंगी। हमारे स्कूलों के भवन हवादार, विशाल एवं सरकार के नियमानुसार होते हैं। सीबीएसई से एफिलिएशन दिलवाने से पहले सीबीएसई ने इन सभी विद्यालयों की गहनता से जांच की है। उनमें फायर सिस्टम लगवाए गए हैं, उन विद्यालयों में प्लेग्राउंड्स बनवाए गए हैं, उन विद्यालयों में एनवायरनमेंट से अलग से जांच की गई है और जब उस विद्यालय को हर प्रकार से बच्चों के लिए सुरक्षित कर दिया गया है, इन विद्यालयों की शुरुआत की गई है। आप अपने आसपास के किसी भी Model Sanskriti School में विजिट करके इन सुविधाओं को अपने आंखों से देख सकते हैं। आप इनको वहां जाकर जांच सकते हैं, परख सकते हैं। इन सभी सुविधाओं से अगर आपका बच्चा गुजरेगा तो निश्चित रूप से उसका भविष्य सिक्योर हो जाएगा, सुरक्षित हो जाएगा और उसको एक अच्छी शिक्षा इस प्लेटफॉर्म पर मिल पाएगी।
अब हम बात करें कि एडमिशन कैसे लें। बहुत ही सिंपल है, आपको केवल कुछ दस्तावेज लेकर विद्यालय जाना है। अभी एडमिशन्स जारी हैं। उन आवश्यक दस्तावेजों में आप बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, जन्म प्रमाण पत्र लेकर जाएं। एक रिहायशी प्रमाण पत्र के तौर पर आप आधार कार्ड बच्चे का, माता का और पिता का, या फिर परिवार पहचान पत्र जो अभी हाल ही में बनाए गए हैं, फैमिली आईडी, वो लेकर जा सकते हैं। और ये निर्धारित फीस जो मैंने आपको बताई है वो थोड़ी सी निर्धारित फीस अगर आपका बच्चा इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहता है तो वो फीस लेकर जा सकते हैं। हिंदी मीडियम के लिए कोई फीस नहीं है। और एक विभागीय परफॉर्मा जो आपको स्कूल निःशुल्क उपलब्ध कराएगा, उस पर बच्चे का फोटो लगाकर उसे फिल इन करके उसे भरकर आप स्कूल के मुखिया को दे सकते हैं और आपके बच्चे का इस प्रकार से बहुत ही आसान प्रक्रिया से एडमिशन हो जाएगा। अगर बच्चा किसी दूसरे विद्यालय से आता है तो उसे संबंधित विद्यालय से स्कूल छोड़ने का प्रमाण पत्र, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट एसएलसी लेकर आना होगा। इनमें से किसी भी दस्तावेज के ना होने पर आपके प्रवेश को कोई रोक नहीं सकता, परंतु आपको प्रवेश लेने के एक महीने के अंदर अंदर ये दस्तावेज विद्यालय को उपलब्ध करवाने होंगे। इस प्रकार से बहुत ही आसान प्रक्रिया से गुजरकर आप अपने बच्चों का एडमिशन Model Sanskriti Schools में करवा सकते हैं और उनके भविष्य के लिए निश्चिंत हो सकते हैं। अब अगर हम बात करें कि इसकी और अधिक जानकारी आपको कहां से मिलेगी, आप अपने अड़ोस पड़ोस के, आप अपने आसपास किसी भी अध्यापक से यह जानकारी ले सकते हैं। इसी वीडियो के अंत में मैंने कुछ दस्तावेज भी जो विभागीय लेटर्स हैं वो डाले हैं, आप उनको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप अपने आसपास के Model Sanskriti School में विजिट कर सकते हैं, वहां के किसी अध्यापक या मुख्य अध्यापक से आप मिल सकते हैं, उनसे जानकारी ले सकते हैं। इस प्रकार से आप अपने बच्चों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए क्लास फर्स्ट टू क्लास ट्वेल्थ अपने नज़दीकी government model senior secondary school और government model Sanskriti primary school में जाकर प्रवेश दिला सकते हैं। आपका हम इंतजार करेंगे। आप सभी का Govt Model Schools में स्वागत है। Thank you very much, best of luck.